हेलो दोस्तों, नमस्कार, welcome to our channel. आज हम बात करने वाले हैं cartap hydrochloride 50 percent SP के बारे में। ये कौन कौन से फसल में छिड़काव कर सकते हैं, कौन से insect को ये कंट्रोल करता है, इसका dose कितना है, इसका एमआरपी कितना है, रिजल्ट कितने दिन तक देखने को मिलता है और कौन कौन सी कंपनी का किस किस नाम से ये अवेलेबल मिलता है, ये भी जानने वाले हैं। तो video में पूरी जानकारी मिलेगा, तो video को end तक देखते रहिए एंड चैनल को सब्सक्राइब करें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों, ये जो मेरे हाथ में आप देख रहे हैं ये है क्रिटाप कंपनी का 50 sp cartap. ये है cartap hydrochloride 50 percent S P, एक insecticide है। इसको आप पत्ता lapet, तना छेदक, फल छेदक, जो कि leaf folder, stem borer, fruit borer, खास इसी के लिए आप इसे यूज कर सकते हैं। बहुत ही अच्छे तरीके से इसको कंट्रोल करता है ये। और बात करें कौन कौन सी फसल में ये काम करता है, तो आप इसे धान की फसल में बहुत ही अच्छे से ये काम करता है, तो धान की फसल में आप यूज कर सकते हैं। और हमने इसे बैंगन की फसल में भी यूज़ किया है, तो काफ़ी अच्छा रिजल्ट देखने को मिलता है। तो इसको आप बैंगन में भी यूज़ कर सकते हैं। ये खास करके मैं फिर से याद दिला रहा हूँ, पत्ता lapet या तना छेदक, stem borer, फल छेदक, इसको कंट्रोल करता है ये। तो दोस्तों बात करते हैं इसके dose के बारे में। तो ये आप 15 लीटर पानी में 40 ग्राम के हिसाब से स्प्रे कर सकते हैं। इससे आपको बहुत ही अच्छे रिजल्ट देखने को मिलेगा। तो दोस्तों बात करते हैं इसके price के बारे में। तो दोस्तों मेरे जैसे आप देख रहे हैं 100 ग्राम का पाउच है टू फिफ्टी फोर रुपीज़ का। तो आप मार्केट में कहीं से भी ले सकते हैं, ये आपको दो सौ, दो सौ बीस में मिल जाएगा। और किसी फसल में हम इसे छिड़काव नहीं किए हैं तो इसका रिज़ल्ट हम हमें नहीं पता, पर ख़ास करके धान या बैंगन में इसे आप यूज करें ज़रूर, ताकि आपको एक ही बार में बैंगन का तना छेदक, फल छेदक गायब हो जाएगा। और धान में तो रिज़ल्ट मिलता ही है इसका अच्छा। तो बात करते हैं कौन कौन सी कंपनी का ये आता है, किस किस नाम से। तो ये जैसे कि देख रहे हैं कृषि रसायन कंपनी का है, क्रिटा 50 sp के नाम से आता है, dhanuka एग्रीटेक का आता है, Caldan 50 sp के नाम से, सुमिटोमो कंपनी का आता है, sumitaz fifty fifty percent S P के, एंड क्रिस्टल कंपनी का आता है nidan के नाम से। तो आप और भी किसी कंपनी का ले सकते हैं, पर ध्यान रखिएगा जिसमें cartap hydrochloride 50 percent S P हो। दोस्तों ये पाउडर के फॉर्म में आता है। आज के video में इतना ही। अच्छा लगा तो video को लाइक करें एंड चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you.